Hello everyone, welcome to my channel chalo learn karte hai। तो फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रही हूँ कि हम बच्चों को कैसे Present tense, continuous tense और Past tense एक ही सेंटेंस के थ्रू समझा सकते हैं। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। Present tense, अब Present tense में क्या होता है, जैसे Rahul plays cricket, Rahul cricket खेलता है, यहाँ पर एस क्यों लगा?
क्योंकि एक नेम आया है।
राहुल जो, हाँ राहुल जो है वो नेम है इसलिए। उसी तरह अगर आई रहता तो क्या होता, मान लो यू रहता तो क्या होता, यू प्लेज क्रिकेट, क्या ये सही रहता?
नो,
नहीं, क्योंकि यू के साथ वर्ब जब लगता है तो उसमें एस, हाँ यू प्ले क्रिकेट होगा, उसमें एस या एस नहीं लगेगा।
यू प्ले क्रिकेट।
अब जैसे यहाँ पर I go to school daily, मैं डेली स्कूल जाता हूँ। अब यहाँ पर तुम अगर राहुल रखते, आई की जगह राहुल, तो क्या हो जाता है यहाँ पर, Rahul goes to school daily हो जाता, क्योंकि इसमें ई एस लग जाता।
goes.
पर्सन के नाम में क्या होता है, पर्सन जब भी आए तो नाम या फिर सिंगुलर आए तो उसमें वर्ब में एस या ई एस लगता है।
यस।
उसी तरह द सन साइंस, ठीक है, नाम है तो एस ई एस लग गया, ठीक है, एस लग गया science. The the mother cooks food, अब यहाँ पर मदर है, आई यू वी दे प्लूरल नहीं है, सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पर कुक में एस लगा। ओके, मम्मी खाना पकाती है। The child writes neatly, child neatly लिखता है तो राइट्स होगा, ठीक है, एस लग जाएगा, ई एस लग जाएगा।
Okay.
ओके, एस या ई एस लगता है वर्ब में, तो यहाँ पर W R I T E write हो गया वर्ब और इसमें एस लग गया।
हम्म।
फिर द सिंगर सिंग्स, सिंगर क्या है, गाता है। अब यहाँ, अब यहाँ देखो ये क्या है, अब इसी का present continuous tense बनाना, तो अब जल्दी से बताओ।
Rahul is playing cricket.
Rahul plays, Rahul is playing cricket, cricket यानी कि वर्ब में क्या होता है, आई एन जी लग गया है ना, और जब भी आई एन जी लगेगा तो इज एम आर जरूर लगेगा।
Playing cricket.
सिंगुलर के साथ इज का यूज करते हैं, आई के साथ एम का यूज करते हैं, और प्लूरल के साथ जैसे आई वी यू दे है, प्लूरल है तो आर का यूज करते हैं। आगे देखेंगे हम, I am going to school daily. अब यहाँ पर है I go to school daily, इसका present continuous क्या हो जाएगा, आई एन जी लग जाएगा। रहा रही में क्या होता है, आई एन जी लगता है और आई के साथ लग जाएगा एम, तो I am going to school daily. Third क्या है, द सन साइंस, तो फिर कंटिन्यूअस क्या हो जाएगा, is shining.
The sun is shining.
Okay, फिर the mother cooks food, continue is cooking food, I N G लग गया।
The, the mother is cooking food.
उसी तरह द चाइल्ड वर्क्स नीटली, तो the child is working neatly, the singer is singing.
Neatly. Singing.
Okay, अब इसका क्या हो जाएगा तुमको, Past tense देखते हैं, ठीक है, Past tense. तो Past tense में जो है वी टू का यूज होता है, तो उसमें डी ई डी या जैसे फॉर्म होता है, जैसे प्ले प्लेड प्लेड, ठीक है, गो वेंट गोन, तो हमेशा इसमें वी टू वर्ब टू का यूज करते हैं, वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज करते हैं। तो राहुल सेंटेंस क्या था, Present tense में राहुल प्लेज क्रिकेट, तो Past tense हो जाएगा इसका क्या, Rahul hmm Rahul played cricket, यानी कि राहुल ने क्रिकेट खेला, मतलब खेलने का काम बीत चुका है, हो चुका है, तो Past tense में प्लेड प्लेड हो गया।
Rahul is Rahul played cricket.
उसी तरह I go to school daily का गो का हो जाता है सेकंड फॉर्म वेंट, तो I went to school daily,
Daily.
मैं डेली स्कूल गया, यहाँ पर क्या हो जाएगा, गया, जाता हूँ नहीं गया, बीत गया, काम हो चुका है।
मैं स्कूल गया।
द सन, हम्म, अब इसमें तुम क्या कर रहे हो कि द सन वाज शाइनिंग, यहाँ पर जो सूर्य चमक रहा था, तो यहाँ पर वाज आ गया तो शाइनिंग आईएनजी लग गया तो वाज वर का यूज होगा।
What?
आईएनजी में is am are present tense में और वाज वर Past tense में यूज होता है। The mother was cooked the food,
Cooked the food. The mother was cooked the food.
नहीं गलत, द मदर कुक्ड द फूड मतलब मम्मी ने खाना पकाया, ठीक है, तो यहाँ पर वाज नहीं आएगा, अगर वाज आता है तो यहाँ पर कुकिंग हो जाएगा, The mother was cooking food, ठीक है, यहाँ पर वाज का यूज अगर होता है तो कुकिंग हो जाएगा, यहाँ पर वाज का यूज नहीं होगा, द मदर कुक्ड फूड होगा।
Hmm. Hmm.
यहाँ Past tense का बात हो रहा है, एक्चुअली पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का बात नहीं हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर तुम आईएनजी कैसे लगाया।
Hmm.
द चाइल्ड वाज, फिर क्या है, द चाइल्ड वाज, ये गलत है, the child write wrote written होता है, द चाइल्ड रोट नीटली, चाइल्ड ने नीटली लिखा तो द चाइल्ड रोट हो जाएगा। यहाँ पर W R O T E का यूज होगा, W R O T E wrote, was नहीं यूज होगा।
Hmm.
द सिंगर वाज सिंगिंग, यहाँ पर ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, द सिंगर सैंग हो जाएगा, गा, गायक ने, सिंगर ने गाया, the singer sang, S A N G, sang sung होता है, ठीक है। वाज वर का यूज तब होगा जब आईएनजी लगेगा, तो वाज वर का यूज तभी होगा जब वर्ब में आईएनजी होगा। जैसे कि present continuous tense में इज एम आर का तब यूज होता था, हुआ था जब आईएनजी लगा था। उसी तरह पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में भी वाज वर का यूज होगा जब वर्ब में आईएनजी लगेगा, ठीक है। तो was were past continuous tense में वाज वर के साथ आईएनजी का यूज किया जाता है। लेकिन अगर Past tense है केवल तो उसमें वर्ब का सेकंड फॉर्म का यूज होगा, वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज होगा, जैसे I went to school daily, उसी तरह से। Okay, the child wrote neatly हो जाएगा, द मदर कुक्ड फूड होगा।
Hmm.
तो फ्रेंड्स ये था वीडियो। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो और बच्चों को इसी तरह से पढ़ाइएगा। ओके फिर thank you, thanks for watching.